अपने अनोखे अंदाज के लिए हमेशा चर्चाओं में बने रहने वाले ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर इस वक्त नाराज़ हैं खस्ताहाल सड़कों से, नाराज़ हैं व्यवस्थाओं से, जो नगरीय प्रशासन उन व्यवस्थाओं को नहीं सुधार पा रहा है, उसके खिलाफ में अब कहीं ना कहीं वो चप्पल छोड़ के नंगे पैर जनता के बीच निकल पड़े हैं। आप अब नंगे पैर हैं, क्या ऐसी वजह रही कि अपनी ही सरकार में नंगे पैर होना पड़ा?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं सबसे पहले इंसान हूँ। किसी जाति में का व्यक्ति बाद में हूँ, किसी का बेटा बाद में हूँ, पहले इंसान हूँ। मैं मंत्री हूँ पर इंसान हूँ। इंसान को आम जन की तकलीफ को अच्छे से समझना चाहिए और अच्छे से जब समझेगा तो जिस मंच पर वो बैठा है उसको सही तरीके से अभिव्यक्त कर सकेगा, सही निर्णय कर पाएगा। और जब से मेरी ये राजनीतिक यात्रा शुरू हुई है, मैंने हमेशा समाज के सुख और दुख में शामिल होकर उनकी बात को समझ करके ही कौन सी ऐसी कमियां हैं, कौन सी ऐसी सामाजिक कुरीतियां हैं जिनको दूर किया जाए, उनके लिए काम करता हूं। और मैं आलोचना पर आलोचनाओं में विश्वास नहीं करता। ये मेरी कोई नाराज़गी नहीं है। ये प्रस्तुतिकरण किस तरीके से किया जाए वो बात अलग है, पर मेरा कहना यह है कि सबसे पहले मध्य प्रदेश सरकार ने बजट मुहैया करा दिया, पैसा हो मिल गया, टेंडर हो गई। टेंडर के बाद उन रोडों का निर्माण करना नगरीय सरकार का काम है कि नहीं है? तो वो काम में विलंब हो रहा है, लगातार विलंब। तो जब मैं वहाँ रोड से निकल रहा था तो एक ये मेरे लिए बड़ी दुखद बात है, उस माँ अपने एक बेटा एक अपनी माँ को लाके स्कूटर पे बैठा देता है। तो मैं देखता हूँ क्यों, तो वास्तव में देखा कि रोड खराब है। माँ का आशीर्वाद लिया, परंतु उनकी जो पीड़ा समझी वो अभिव्यक्त नहीं करना पड़ा थी, पर उनका सोच मेरे बारे में अच्छा नहीं होगा उस समय, कि वो भाव मेरे अंदर भी होता तो नहीं होता। तो मैंने उसको समझा, उसकी पीड़ा को समझने के लिए तत्काल उसी वक्त, उसी पल, उसी क्षण ये निर्णय किया कि इस रोड के निर्माण होने तक इस पीड़ा को मैं भी समझूंगा।
पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो गोपाल भार्गव, उन्होंने बोला मैं खुद चप्पलें पहनाने के लिए।
ये मैं आपको बता दूं, माननीय पीडब्ल्यूडी मंत्री गोपाल भार्गव जी बहुत वरिष्ठ नेता हैं, वरिष्ठ मंत्री हैं, एक जितने साल मैं विधायक नहीं रहा उतने साल वो मंत्री रहे हैं, उनका अनुभव है और एक अच्छे व्यक्तित्व हैं और उन्होंने बात को समझा और अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं। पर वो नगरपालिका निगम के अंदर है, इसलिए मैंने आयुक्त नगर निगम को बोला है, मैंने उस क्षेत्र की महापौर को भी बोला है कि काम जल्दी हो।
क्या Madhya pradesh को बजट की दिक्कत है? जो सड़कें हैं, जो खस्ता हाल चलनी सड़कें हैं,
नहीं, उन सड़कों की, जिन सड़कों की भी बात कर रहा हूँ, उन सड़कों के लिए पैसा नगर निगम को मिल चुका है शासन की तरफ से।
कब तक सुधार होगा? आप गुना जिले के मंत्री भी हैं, प्रभारी मंत्री हैं।
अब मैं बुलना जिले का भी प्रभारी मंत्री हूँ, वो चल रहे हैं। आज उन सड़कों को देखेंगे, जो खस्ता हाल होंगी उनको ठीक किया जाएगा।
तो खस्ता हाल सड़कों को ठीक करने के लिए प्रभारी मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर अब जनता के बीच में कूद पड़े हैं और जल्द ही वो सड़क सुधार करेंगे। उसके बाद ही यहाँ पर हो सकता है वो चप्पल दोबारा पहने। गुना से MP Tak के लिए विकास दीक्षित की रिपोर्ट।